चैनल दो आद्टर्ण ना एक एक इंफोर्वेशन शेयर करूंगा जो कि Canada Immigration लों लेके है गीया रिजल्ट आउंदेने जा नहीं आउंदे है कि प्रसाइसिंग डायम किसे सावनाल जड़ा वर्क करता है कि जो ओफिशल साइड दे लिखे आउंदा कि उसे सावनाल एड़ी अप्लिकेशन दे रिजल्ट आउंदेने वह सोटे सारी डाउड किलियर कारने कोशी करूंगा तास कि अन्यैंट अप्लिकेशन दे वह वह अप्लिकेशन दे डाटा आजाईस करके लिखे आँ अन्यासिक धायम किसे यह आप्लिकेशन कम दोुभक कि जाउन दे उल्या है ताक नचेसम फेड़ी आउंदिय जा जबूं ने पर सावना एवर्फिशलन दे लिखे अन्या है जो पहली है फाइल से नो चेमी ने विच उन्दिया निगिया दूसरी फाइल से नहीं वो साल दे विच ए ग्लियर निया निया तो न दोना दरी एवरेज आउनों साथ या अठमी ने एक प्रसेसिंग टायम देता जानदा गा दे दे अपन दासता है एंदा कि एनना टायम सान कि 40 वीक तो ज्यादा टाइम भी लाय सागधा गा बाट होन ज्यादा तर केसिस दे वच की हो रहागा कि 40 वीक तो रीडा काट ही प्रसेसिंग लाग रहे है ट्वाले वीक तो भी काट लाग रहे है तो स्टूडेंट दे 45-46 देज देविच जेटन दे रिजाल्ट देखनो म मिल रहे हैं तो एक प्रसेसिंग टाइम है इसे सावना वर्क करदागा कि जो लास्ट कुछ एप्लिकेशन ने किनने टाइम देविचे प्रसेस हुए हैं कदो उना नो जेटा रिवाल्ट मले है लाज छे मां थी है तिन्न मां था डाटा लेना अनलाइस गीता है जानदागा उस तो बाद जेटा हैगा अपनों एक ओफिशल साइट दे जेटा डाटा राख देता है जानदा जिसते मताबिक आपनों क्या जानदा है कि साड़ी इमिग्रेशन एडी एसे सावना लेड़ा हैगा प्रसेसिंग नाइम जेडाव कटरी हैगी ता मैं यह ही होपकार था कु प्रसेसिंग नाइम दी प्रवासा समझेगे होंगे ते जेकर सुन्हों हले भी समझे नहीं आये ता मने जुरूर दस्यों ता फिर मैं सुन्हों एक ग्राफ दे जरी यह सारी चीज समझाओ और दिकोश्य करूँगा ता सुटन आही एक इक अन्फरमेशन शेयर करने सी जेक करने सुस्क्राइब कर दे हो ओकी जी थेंक यू